तो चलिए बना लेते हैं Healthy सी मूंग दाल की खिचड़ी। इसके लिए तेल में हमने प्याज, हरी मिर्च, टमाटर ऐड करके इसे अच्छी तरीके से हमने चला लिया है। एक मिनट तक भून लेने के बाद इसके बाद हमने ये दाल और चावल को जो है अच्छी तरीके से धोकर भीगने के लिए एक तरफ़ रखा हुआ है। इसे हमने दो तीन पानी में अच्छी तरह धोकर रख दिया है। इसके बाद गरम मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हींग ऐड करके इसे भी अच्छी तरीके से एक मिनट के लिए मसाले को धीमी फ्लेम पर हमने भून लिया है। इसके बाद जो हमने दाल और चावल भिगो कर रखे हुए थे, उसे मिक्स करके तकरीबन एक मिनट तक अच्छी तरीके से चला लिया है। तो ये हमने दाल चावल अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो अगर हमने एक कप करीब दाल और चावल लिया था तो इसका चार गुना पानी इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें एक चम्मच करीब घी ऐड कर देंगे, कसूरी मेथी ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर दिया है। अब हम इसमें हरा धनिया भी बारीक काट कर ऐड कर देंगे। इसे हमने अच्छी तरीके से धोकर काट लिया है। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम हाई फ्लेम पर तीन विसिल ले लेंगे। तो कुकर की लीड लगा देते हैं और फ्लेम को हाई कर दिया है। आप देख सकते हैं कुछ देर बाद इसकी जो है हमने फ्लेम विसिल निकल गई है। तब आप देख सकते हैं हमारी जो मूंग दाल और चावल की खिचड़ी है बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अगर आप ज़्यादा पतली खाना पसंद करते तो इसमें पानी और ऐड करें। तो लीजिए हमारी जो सुबह का ब्रेकफास्ट झटपट से मूंग दाल और चावल की खिचड़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। बहुत सिंपल सादा सी खिचड़ी है, बहुत झटपट बन जाती है और खाने में भी बहुत Healthy है। और ये हम इसे सब्ज़ी के साथ सर्व कर लेते हैं। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।